नमस्कार, आदाब, आप सभी का स्वागत है नाजरीन हमारे आज के इस सत्र में। मैं हूं आपके साथ नुपुर कुलश्रेष्ठ और आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर नौ। और आज के इस लाइव इंटरेक्टिव सेशन में हमारा जो विषय है वो है उर्दू, और जो सबक है वो भी बहुत ही ख़ास है, उसको जानने में, आपको पढ़ने में और समझने में बहुत आनंद आने वाला है। और वो क्या है बिल्कुल आपको बता देती हूँ। आज का शीर्षक है हमारा ghazal Majrooh Sultanpuri। और Majrooh Sultanpuri साहब जी के बारे में और उनकी जो लिखी ग़ज़ल है उसके बारे में हम बहुत कुछ जानेंगे। और सारी जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, आप हैं प्रोफेसर मोहम्मद फ़ारूक अंसारी जी। स्वागत है आपका। आप department of educational languages NCERT Delhi से हैं। नमस्ते सर, स्वागत है।
शुक्रिया।
तो जैसे कि हमने बात की कि हम बात करेंगे ग़ज़लों के बारे में और ghazal Majrooh Sultanpuri साहब उनके बारे में हमारी बातचीत होगी। तो पहले तो बिल्कुल आपसे जानना चाहेंगे सर कि ग़ज़ल से हम क्या समझते हैं, ये असल में है क्या?
बुनियादी सवाल है ये।
जी।
जो ghazal Urdu शायरी की एक सिन्फ़ है।
जी।
शायरी में जिस तरह से चीज़ों को मौज़ू कलाम की शक्ल में पेश किया जाता है, तो उसकी बहुत सारी अलग-अलग असनाफ़ हैं, जिसको हम हिंदी में विधाएँ कहते हैं। तो उसी की एक सबसे मशहूर सिन्फ़ जो है, जो सबसे ज़्यादा काबिल क़बूल है, जिसको हम बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं सब लोग, ghazal की सिन्फ़ है। ghazal की अपनी बहुत सारी खूबियाँ हैं।
जी।
हर नज़्म हर सिन्फ़ की अपनी खूबी होती है, जैसे नज़्म है, क़सीदा है, मरसिया है, क़ता है या रुबाई है या और भी दूसरी असनाफ़ हैं। हर एक की अपनी अपनी खूबियाँ हैं, ghazal की भी अपनी खूबियाँ हैं।
जी।
नज़्म में हम कोई भी मौज़ू बयान करते हैं तो एक सिलसिलेवार जो है वो सारी
हम्म।
मतलब जो है चीज़ों को बयान कर देते हैं, सारे वाक़यात हों या तजुर्बे हों या कोई मौज़ू हो, तो सिलसिलेवार जो बयान करते हैं।
जी। हम्म।
ghazal इन सबसे अलग है, हयत के एतबार से भी, मौज़ू के एतबार से भी।
हम्म।
ghazal की पहली सबसे बड़ी खूबी ये है कि इसके जो अशार हैं, यानी जो शेर हैं, वो हर शेर अपने आप में पूरी बात कह रहा होता है। यानी कोई भी वाक़या, कोई मामला, कोई मौज़ू जो है वो पूरे एक शेर में बयान किया जाता है। शेर दो मिसरों पर मुश्तमिल होता है और दो मिसरे जो होते हैं वो उनके अंदर ही, चाहे वो कितने बड़ा से बड़ा फ़लसफ़ा हो, चाहे कितनी छोटी सी छोटी बात हो या नाजुक ख़याल हो, वो बयान उसी दो मिसरों के अंदर ही होगा, यानी वो शेर।
जी।
दूसरी चीज़ इसमें जो होती है वो ये कि दूसरा शेर जो होगा या बाकी जो अलग-अलग शेर हैं उन सब में अलग-अलग मौज़ू होंगे, अलग-अलग बात बयान की जाएगी। तो ये एक बहुत ही मुश्किल काम होता है कि बड़ी सी बड़ी बात को जो है इन दो मिसरों में समो देना, पहली चीज़।
जी। जी।
दूसरी चीज़ ये है कि इसकी कुछ हयत मुकर्रर की, जिसको हम ढांचा कहते हैं, है ना, तो वो भी अलग होता है।
जी। हम्म।
और इस तरह से अलग होता है कि शेर के अंदर दो चीज़ें होती हैं, एक होता है काफिया, एक होती है रदीफ़। काफिया वो हम सौत अल्फाज होते हैं, यानी लफ्ज़ तो होगा लेकिन उसकी जो दूसरा लफ्ज़ होगा वो उससे हम सौत होगा, यानी उसकी आवाज़ कमोबेश एक जैसी ही होगी।
जी। जी।
आ, जैसे अगर हम बात करें बाज़ार, उसका काफिया होगा ख़रीदार या दिलदार या इस तरह के अल्फाज होंगे, तो ये काफिया के अल्फाज होंगे।
हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो हर शेर के अंदर पहला जो शेर होगा उसके अंदर दोनों मिसरों में काफिया आएगा, ठीक है।
जी सर, एक तुकबंदी जिसे हम कहते हैं, कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं?
और उस तुकबंदी तो पूरे उसके लिए हो जाती है, मतलब जब हम कलाम को कहना शुरू करते हैं तो शुरू में तुकबंदी ही होती है, यानी मौजू करने की कोशिश करते हैं, फिर धीरे धीरे उसको उस पूरे सांचे में ढालने की कोशिश करते हैं जिसमें वो सिन्फ कही जानी है या वो सिन्फ के जो तकाजे हैं, तो वो, वो चीज़ होती है।
जी। जी। जी।
तो ये जो अल्फाज हैं वो हम सौत होते हैं, तो उनको हम काफिया कहते हैं। तो पहले शेर में काफिया दोनों मिसरों में आएगा और बाकी के जो अशार हैं या बाकी के जो शेर हैं उनके जो दूसरे मिसरे होंगे, आगे वाले मिसरे, उनके अंदर वो अल्फाज आएंगे। अगर एक में ख़रीदार आया, जैसे इस गज़ल की ही बात करेंगे आप, तो इस गज़ल के अंदर बाज़ार काफिया आया है, तो अगले मिसरे में जो है ख़रीदार आया है, फिर उसके बाद तीसरा मिसरा यानी अगला जो शेर है उसका पहला छोड़ के दूसरे मिसरे में निगह यार आया है, फिर आगे चलते हैं दिलदार आया है, फिर दीवार आया है। ये इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल।
लेकिन
और उनके फ़ौरन बाद जो लफ्ज़ आता है जो एक ही होता है, वो बदलता नहीं है, वो शक्ल नहीं बदलेगी कहीं भी किसी शेर में, वो रदीफ़ कहलाती है।
जी सर।
जैसे की तरह, अगर इस गज़ल को आप सामने रखें जो मजरूह की गज़ल है, हम हैं मताए कूचो बाज़ार की तरह, उठती है हर निगाह ख़रीदार की तरह।
हम्म। जी।
तो बाज़ार और ख़रीदार यहाँ पे काफ़िये हैं और की तरह जो है वो दोनों जगह आया है, तो आ, की तरह ये रदीफ़ है।
जी। हम्म।
इसी तरह से आखिर के जितने भी जो मिसरे आएंगे हर शेर में, उसका आखिरी मिसरे में की तरह लफ्ज़ इस्तेमाल।
जी। सर, और जैसा कि आपने कहा कि एक गज़ल है और उसमें जैसे एक शेर है फिर दूसरा शेर है, लेकिन अ, कई शेर उसमें हो सकते हैं गज़ल में, और हर जो शेर है वो एक जी बिल्कुल।
बिल्कुल। अपने आप में मुकम्मल होगा। जी जी।
तो क्या जो हम कह सकते हैं क्या, लेकिन जो गज़ल है तो क्या वो एक ही थॉट प्रोसेस को लेके चल रही होती है, या फिर जो उसमें अलग-अलग जैसे शेर हैं तो आपने कहा कि अपने आप में मुकम्मल हैं, तो क्या जो दूसरा शेर की शुरुआत हो रही है तो वो क्या एक नया थॉट प्रोसेस के साथ होगा?
जी। बिल्कुल। देखिए, मौजू के एतबार से बात करते हैं, ख़याल हो, तजुर्बा हो, मौजू हो, कुछ भी हो, वो एक ही होगा।
जी।
शेर के अंदर, है ना। दूसरे शेर में दूसरा मौजू, दूसरा ख्याल, यानी पहले शेर का मौजू दूसरे शेर से मुनासबत नहीं रखता होगा।
जी।
एक शेर हो सकता है किसी के तारीफ़ में कहा जा रहा हो, दूसरा शेर हो सकता है सियासत का मौजू लिया हो, तीसरा ज़िंदगी का कोई फ़लसफ़ा होगा या कोई और बात होगी, यानी हर शेर में अलग अलग मौजू होगा, लेकिन इनके अंदर रब्त होगा।
जी। जी।
रब्त होगा इसके पूरे जो आप जिसको आप बहर कहते हैं, आहंग जिसको आप कहेंगे, वो एक सा होगा। यानी जो अल, आपने जब आप बड़ी जमातों में जाएंगे तब देखेंगे कि अगर इनके लफ्ज़ों जो इसमें इस्तेमाल हुए हैं उनकी जो तादाद है कमोबेश एक जैसी होनी चाहिए।
जी।
यानी आपने जो पैरामीटर सेट किया है उसी पैरामीटर पर ही सारी ए, सारे अशार होंगे उसी तरह से।
जी।
यानी तो ये तख्ती का हिस्सा होता है। जब हम गज़ल की या अशार की तख्ती कर रहे होते हैं तब इन चीज़ों को काउंट करते हैं कि किस किस तरह से। तो इसी तरह से जब ये चीज़ मुकम्मल होती है तभी हम कहते हैं कि इसमें नगमगी है, मौसीक़ियत है, तो वो सुनने में भी अच्छी लगती है, पढ़ने में भी।
जी। जी।
इसीलिए आपने देखा हो कि गज़, बहुत सारी गज़लें गाई गई हैं, वो सिर्फ इसलिए कि उनके अंदर ये हद दर्जे ज़्यादा होती है।
हम्म।
यही गज़ल जो है ये भी फ़िल्मों में गाए, बहुत सारी फ़िल्मों में इसको गाया गया है, अलग अलग जगहों पर भी लोगों ने अलग अलग जो गुलकार हैं उन्होंने गाया भी है।
और Majrooh Sultanpuri साहब जी की अगर हम बात करें तो बिल्कुल जाने माने शायर हैं और फिल्मों से काफ़ी वास्ता रहा है और जब भी हम्म।
वो तो फिल्मों से उनका वास्ता रहा है, फिल्मी दुनिया में उन मशहूर नाम है जी। तो ये है। दूसरी एक और चीज़ होती है, इसका पहला शेर तो हमने देख लिया कि दोनों मिसरे बराबर होते हैं, यानी दोनों मिसरों के अंदर काफिया और रदीफ होगी, बाकी में ये होगा।
जी।
तो पहला जो मिसरा शेर होगा वो मतला कहलाता है। मतला यानी तुलू से बना है, यानी शुरू होना, तो वो शेर मतले का होगा।
हम्म।
और अगर दूसरा शेर भी इसी तरह का आ जाए
जी।
तो वो हुस्न मतला हो जाएगा, यानी उसी का एक हिस्सा हो जाएगा। और आखिर में जब शेर का, गज़ल का जब आखिरी शेर होगा उसमें आम तौर पर जो है वो शायर अपना पेन नेम यानी तखल्लुस लेकर आता है और वो शेर मक्ते का कहलाता है।
हम्म। हम्म। जी, जी।
तो मतला मक्ता, मतला शुरू का हिस्सा, मक्ता आखिर का हिस्सा। ये तो मक्ता होता है जिसमें वो अपना कते से मुराद है, कता मतलब तोड़ना, ख़त्म करना।
जी।
तो ये इस बात का इजहार होता है कि यहाँ पर ये अब गज़ल मुकम्मल हो गई, तो मक्ते का शेर होता है जिसमें शायर अपना नाम लेकर आता है।
नाम लिखते हैं।
तो ये खूबियाँ इसके अंदर होती हैं गज़ल की। और उर्दू शायरी में कमोबेश हर शायर ने शुरू से लेकर वली और उनसे पहले के ज़माने से भी बात करें, शुरू से लेकर के आज तक जो है गज़ल पर हर शायर ने गज़ल कहीं ना कहीं ज़रूर कही है, एक आध नाम अगर आप छोड़ दीजिए कोई होंगे, लेकिन ज़्यादातर गज़ल।
अपना जी।
और हम आज भी तमाम असनाफ में गज़ल को ज़्यादा पसंद करते हैं। और बहुत सारे शेर तो ऐसे हैं जब हम कोई बात कह रहे होते हैं तो उसमें कोटेशन के तौर पर हम उसका इस्तेमाल कर लेते हैं कि देखिए ये मिसरा इसमें है, तो ये इसकी खूबी है।
जी। जी, बिल्कुल। और आज जैसे कि आपने बताया कि जो ग़ज़ल है वो भी अ, हम फ़िल्मों में आ चुकी है, उसके बारे में बिल्कुल आपसे जानना चाहेंगे, दिलचस्पी बढ़ती जा रही है सर।
जी, Majrooh Sultanpuri की गज़ल है। Majrooh Sultanpuri Urdu के एक बड़े शायर हैं।
जी।
आ, इनका असल नाम जो या आ, पूरा नाम जो था वो था इसरारुल हसन ख़ां।
जी।
सुल्तानपुर में आपकी पैदाइश हुई थी 1920 यकम अक्टूबर को, एक अक्टूबर को आपकी पैदाइश हुई थी।
हुँ।
वहाँ पर वालिद मोहम्मद हसन ख़ां महकमा पुलिस में जो है सब इंस्पेक्टर थे और वो आज़मगढ़ में उनकी उस वक्त तकर्रुरी थी और वहीं उनकी पैदाइश भी हुई थी। तो असल जो घर था वो सुल्तानपुर का ही है। तो इब्तदाई तालीम जो थी वो इनकी मदरसे में ही हुई, उर्दू, अरबी, फ़ारसी की तालीम हासिल की। बाद में तिब यानी जिसको आप मेडिकल आज के ज़माने में कह सकते हैं, उसकी जो है तालीम ली उन्होंने।
जी।
लेकिन शुरू से ही शायरी के तरफ इनका रुझान था और बहुत कम उम्र में ही शेर कहना शुरू भी कर दिए थे।
जी।
और उस वक्त जो वो दौर था उसमें बड़े नाम थे शायरों के, मतलब बहुत बड़े बड़े शायर उस वक्त हुआ करते। उसमें एक नाम जिगर मुरादाबादी का आ भी है।
जी, जी।
तो जिगर मुरादाबादी ने से आप आ, बहुत करीब हो गए और वही जो है मुशायरों में आप उन जिगर मुरादाबादी के साथ शरीक हुआ करते थे। और एक वक्त बम्बई में एक मुशायरा हो रहा था, एक तकरीबन 1945 के आसपास की बात है।
जी।
मुंबई के एक मुशायरे में जिगर मुरादाबादी के साथ आप भी शरीक थे और वहीं आपने अपनी गज़ल पढ़ी थी जी मजरूह ने। और वहाँ पर जो है फ़िल्म साज जो उस वक्त थे ए आर किरदार, ए आर कारदार, जो बहुत मशहूर नाम है उर्दू जो फ़िल्मों का मतलब प्रोड्यूसर डायरेक्टर की हैसियत से, वो वहाँ पर मौजूद थे।
जी।
और फिर उन्होंने जो है मशवरा दिया कि आप फ़िल्मों के लिए लिखना, और उन्होंने अपनी फ़िल्म के लिए उनसे गाने लिखवाए। तो वहाँ से फिर उनका जो है फ़िल्मी दुनिया से सफ़र शुरू हुआ और फिर उन्होंने बहुत सारी फ़िल्मों के गाने लिखे और बहुत मकबूल हुए हैं।
जी।
बहुत सारी फ़िल्में हैं अगर आप आ, सुन रहे जी
अगर हम बात करें शुरुआत से पहले की अ, जब भी हम बात करें Majrooh Sultanpuri साहब जी की और फ़िल्मों का गाना है तो हम अक्सर हम में से ज़्यादातर लोग ये गाना गुनगुनाते होंगे। ये जो लाइन्स हैं, कुछ पंक्तियाँ हम गुनगुनाते होंगे कि कोई हमदम ना रहा, कोई सहारा ना रहा।
जी हाँ, न रहा, है ना।
<laughs> जी, जी।
अब बहुत सारे हैं ऐसे ऐसे बहुत सारे नग़मे हैं जो उन्होंने लिखे हैं।
हुँ।
गम दिए मुस्तकिल कितना नाजुक है दिल हमने न जाना, ये है, या राही मनवा दुख की चिंता क्यों सताती है।
जी। जी। हुँ।
ये इस तरह के बहुत सारे नग़मे हैं जो हम लोगों की ज़बान पर चढ़े हुए हैं और इनको पसंद करते हैं सब लोग।
बिल्कुल।
तो काफ़ी, लेकिन उन्होंने एक जो खूबी थी, बाकी जो जितने भी नगमा निगार रहे हैं उसमें इनकी इनफरादियत ये थी, इन्होंने कभी भी जो सिचुएशंस के मुताबिक नग़मे लिखने होते थे, यानी एक सिचुएशन दी जाती थी, उस सिचुएशंस के अंदर उन्होंने लिखता, लेकिन उस सिचुएशन के होने के बावजूद भी जो अदब की खूबी है वो उसको उन्होंने बरकरार रखा, यानी जो भी नग़मे लिखे वो अदबियत उसमें ख़ास हिस्सा रही, तो वो उनका एक मिजाज रहा हमेशा।
जी। जी। बरकरार रखें।
दूसरी चीज़ इनकी शायरी की जो सबसे बड़ी खूबी, शुरू से ही तरक्की पसंद दौर जो था उस वक्त उससे वाबस्ता थे, और एक तरक्की पसंद अदीब और शायर जितने भी रहे हैं उसमें एक नुमाया नाम जो है मजरूह सुल्तानपुरी का लिया जाता है।
हम्म।
उस वक्त फैज़ थे, मखदूम हैं, अहमद फ़राज़ हैं, खलीलुर रहमान, बेशुमार लोग थे।
जी। हम्म। बिल्कुल।
वो उन्नीस सौ छत्तीस से जो तरक्की पसंद का आगाज़ होता है और फिर उसमें शरीक हो जाते हैं।
जी।
और उनका जो मामला था वो ये तरक्की पसंद शायरी का जो सबसे बड़ी खूबी है वो ये कि जागीरदाराना निज़ाम के ख़िलाफ़ जो है आवाज़ बुलंद की जाए, सियासी जब्र जो है, समाजी जब्र, सियासी जब्र, उसके ख़िलाफ़ एहतजाज किया जाए, जब्र तशद्दुद जो है उसके ख़िलाफ़ बेबाकी से जो है वो इज़हार बोला जाए या उनके उसके ख़िलाफ़ बात की जाए, तो उसमें ये सबसे बड़े।
हम्म।
तो तरक्की पसंद तहरीक के दौर की अगर हम बात करते हैं तो जितने भी बड़े नाम हैं शायरों के, वो जब इन मामलात को बयान करते थे तो फिर ये था कि गज़ल उनको लगता था कि गज़ल में वो शायद पूरी बात नहीं अपनी कह पा रहे, तो वो गज़ल की जगह नज़मों की तरफ ज़्यादा मुतवज्जो, और ज़्यादातर लोगों ने नज़मों की तरफ तवज्जो की, चाहे वो फैज़ हों चाहे वो मखदूम हो, नज़म गो शोरा की हैसियत से उनके मजरूह की इनफरादियत ये रही कि उन्होंने गज़ल से अपना रिश्ता कभी नहीं तोड़ा।
जी। जी।
दूसरी चीज़ उनकी ये है कि क्लासिकी अदब जो है, यानी गज़ल की जो क्लासिकी खूबियाँ थीं क्लासिकी अदब की, उसको उन्होंने हमेशा इसमें अपने कलाम में शामिल रखा, बावजूद इसके कि तरक्की पसंद शायर होने की हैसियत से वो तमाम मामलात जो वो तमाम ज़रूरियात जो तरक्की पसंद दौर की थी, उन तमाम खुसूसियात के साथ साथ उन्होंने क्लासिकी अदब जो उनकी, चाहे वो इस्तिलाहों की मामलात हों, चाहे मौज़ूआत की बात हो, चाहे तजुर्बात की बात हो, वो तमाम चीज़ें उसमें बराबर शाये की, और यही उनकी एक सबसे बड़ी इनफरादियत है जो हम उनकी गज़लों में उनके महसूस।
जी। बिल्कुल, शायद ये एक वजह रही होगी उनको और भी ज़्यादा पसंद करने की।
जी, आइए अब आते हैं गज़ल की तरफ, जो इस निसाब में शायद वैसे तो बहुत सारी गज़लें हैं उनकी जिसकी तरफ आप बातें की जा सकती हैं, वक्त चूँकि नहीं है।
जी। जी। बिल्कुल।
ख़ास तौर से एक शेर जो है मैं बहुत मशहूर है, अकेला ही चला था जानिब मंजिल मगर, मैं अकेला ही चला था जानिब मंजिल मगर, लोग साथ आते गए कारवां बनता गया।
बिल्कुल सर। और कारवां बनता गया।
या दूसरा एक और शेर है, हम हैं काबा, हम हैं काबा, हम हैं बुतखाना, हम ही हैं कायनात, हो सके तो ख़ुद को भी एक सजदा कीजिए।
है ना।
बिल्कुल और
इस तरह से हमको जुनू क्या सिखलाते हो, हम थे परेशान तुमसे ज़्यादा, चाक किए हैं हमने अजीज़ो चारों गिरेवां तुमसे ज़्यादा। तो ऐसे बहुत सारे अशार हैं जो हम लोगों की ज़बान पर चढ़े हुए हैं। तो आइए गज़ल की तरफ बढ़ते हैं। गज़ल का पहला शेर जो है, बहुत छः ही अशार शामिल किए, गज़ल बड़ी है तो उसमें से छः अशार लिए गए हैं जो निसाब में। हम हैं मताए कूचो बाज़ार की तरह, उठती है हर निगाह ख़रीदार की तरह। हम हैं यानी हम अपनी बात कर रहे हैं, हम जो हैं मता, मता कहते हैं पूंजी को, है ना, पूंजी या सामान।
जी।
जो हम जो हैं वो एक सामान की तरह है। कहाँ पर? कूचो बाजार, कूचा कहते हैं गली को, बाजार मार्केट जिसको आप कहेंगे। तो कूचो गलियों बाजार में जिस तरह से सामान हुआ करता है, चाहे वो दुकानों पर हो, चाहे मुजाहरे के लिए हो, चाहे दिखाने के लिए हो, तो जिस तरह वो सामान हुआ करता है हम भी उसी तरह से हो गए हैं या हम भी उसी तरह से हैं। उठती है हर निगाह खरीदार की तरह। बाज़ार में क्या होता है, लोग जाते हैं सामान को ख़रीदने के लिए, तो उनकी निगाह जब सामान पे पड़ती है तो एक ख़रीदार की जो निगाह होती है, जो उसकी परखने की अदा होती है, उसकी तरफ इशारा करते हैं कि हमारी जो हैसियत है वो एक बाज़ार में रखे हुए शय की तरह है या उस पूंजी की तरह है जहाँ पर हर एक निगाह ख़रीदार की तरह, यानी वो अपनी ज़रूरत के एतबार से हमारी तरफ नज़र डाल रहा है कि क्या इस सामान से उसकी कौन सी ज़रूरत और क्या ज़रूरत पूरी हो सकती है। तो ये एक मामला है। बाकी जो खूबियाँ हैं हमारी उसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं की जा रही है। दूसरा शेर है, वो तो कहीं है और मगर दिल के आसपास फिरती है कोई शय निगाह यार की तरह।
जी।
ये देखिए, पहले शेर में दूसरी बात अलग बात थी, दूसरा शेर है वो तो कहीं है और, वो वो महबूब भी हो सकता है, दोस्त भी हो सकता है, जो करीबी, जो बहुत दिल के करीब होता है, उसकी तरफ इशारा करते हैं कि वो तो कहीं और है, यानी वो मेरे पास नहीं है, वो मेरे नज़दीक नहीं है, वो कहीं और है मगर दिल के पास।
जी। जी। हुँ।
लेकिन जो दिल के पास है, आसपास जो दिल के है, फिरती है कोई शय, कोई शय ऐसी है, कोई चीज़ ऐसी है जो हमेशा फिरती रहती है। किस तरह से? निगाह यार की तरह, दोस्त की निगाह की तरह, यानी उसकी जो निगाह है वो मेरे आसपास फिरती रहती है, यानी घूमती रहती है, यानी उसका जो वजूद है या उसकी जो शक्ल है, उसकी जो शबीह है, वो हर वक्त मेरी निगाहों के सामने रहती है। तो वो कहीं और है, लेकिन हमारी जो कैफियत है, हमारे जो सूरत है, वो ये है कि मैं उसे इस कदर करीब हूँ या इस कदर मुझे उससे उनसियत है कि दिल में हर वक्त उसी का ख्याल रहता है या उसी का वजूद जो है वो हमारे आसपास हर वक्त मौजूद रहता है।
जी, जी, बिल्कुल।
तीसरा शेर इसका देखिए, सीधी है राह शौक, सीधी है राह शौक पर यूं ही कहीं कहीं खम हो गई है गेसुए दिलदार की तरह।
राहेश। जी।
बहुत खूबसूरत बात कही है, सीधी है राह शौक। शौक यानी हम जो चीज़ चाहते हैं या जिससे हम चाहत रखते हैं, जो शौक है, जो शौक की राह है वो बहुत सीधी सादी है, सीधी सी है बिल्कुल, कहीं भी कुछ उसमें मुश्किल नहीं है।
जी।
सीधी सादी बात है कि हम उसकी तलब रखते हैं, उसकी ख्वाहिश रखते हैं, उससे मोहब्बत करते हैं, तो उसकी जो राह है मोहब्बत की वो सीधी सादी है। पर यूं ही कहीं कहीं, लेकिन कहीं कहीं ऐसे ही, मतलब बिना वजह या यूं ही खम हो गई है। खम यानी टेढ़ी, टेढ़ी मेढ़ी, खम हो गई है किस तरह से?
जी।
गेसुए दिलदार की तरह। दिलदार यानी दिल रखने वाला, यानी महबूब, महबूब के गेसू की तरह।
जी।
जैसे महबूब की जुल्फ है, टेढ़ी मेढ़ी है, खमदार है, उसको तशबीह दी जाती है, खम इस तरह से उसमें बल होते हैं, तो बहुत सारी अलग अलग तशबीहें दी हुई हैं।
हुँ। जी।
तो यहाँ पर भी जिस तरह से महबूब की जो गेसू हैं खम हुए, उसी तरह से ये राह शौक़ भी कहीं कहीं खम हो गई है या टेढ़ी मेढ़ी हो गई है। ये एक तशबीह जिसको हम कहते हैं ना, शबीह देते हैं किसी से,
जी।
तो वो शबीह दी गई है किसकी? राह शौक़ की। हमारी जो शौक़ की राह है, यानी हमारी जो इश्क का रास्ता है, वो टेढ़ी मेढ़ी रास्तों की तरह हो गया है, यानी टे खमदार या टेढ़ी जुल्फ़ों की तरह हो गया। यानी वैसे तो इश्क की मंजिल जो होती है वो बहुत सीधी होती है, बहुत सीधी है, लेकिन कहीं कहीं ये रास्ता बहुत सी मुश्किलात से भरा हुआ है, यानी बहुत सारी परेशानियों से हमें सामना करना पड़ रहा है।
जी। <chuckles> सर क्या सर जैसे कहते हैं कि ज़िंदगी का ये जो सफ़र है वो भी बहुत आसान है, लेकिन हम उसको मुश्किल बना लेते हैं अपने लिए।
बिल्कुल बिल्कुल मुश्किलात के बगैर जो है चीज़ को हासिल करने का मज़ा नहीं है।
जी। नहीं है।
वो मुश्किलात जो होती है वो ज़िंदगी को आगे बढ़ाने में एक जज्बा पैदा करने का काम करती हैं। ये सबसे बड़ी खूबी है।
बिल्कुल।
आ, चौथा शेर है इसका, बेतीशे नज़र न चलो राह रफ्तगा, हर नक्श पा बुलंद है दीवार की तरह।
जी, जी।
बे बहुत खूबसूरती से बात कही गई है, जल्दी से इस बात को ख़त्म करता हूँ।
बिल्कुल, बिल्कुल, जी।
तीशा कहते हैं कि जो कुदाल जो होती है जिससे हम कोई चीज़ को तराशते हैं, खोदते हैं, वो है।
जी।
तो बेतीशा यानी बगैर ऐसी नज़र मत रखो जो खोद ना सकती हो, यानी गौर फ़िक्र के बगैर रास्ते पे ना चलो या गौर फ़िक्र को हमेशा कायम रखो, क्योंकि हर नक्शे पा जो नक्शे पा है वो उस तरह से बुलंद है जो दीवार की तरह है। नक्शे पा यानी गुजरे हुए लोग, हमारे पहले जो लोग थे वो इतने, उन्होंने इतनी रिवायत कायम की हुई थी, उसको अगर हमें आगे बढ़ाना है या उससे आगे हमें जाना है तो हमें अपनी नज़र को बिल्कुल उस तरह से रखना चाहिए जिस तरह से कुदाल की होती है।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये इस तरह से बात को कही गई है। आ, मैं अगला शेर छोड़ के सिर्फ मक्ते की तरफ आता हूँ।
सर बिल्कुल अभी आपको अ, जी।
आखिरी जो है, मजरूह लिख रहे हैं वो अहले वफा का नाम, हम भी खड़े हुए हैं गुनहगार की तरह।
जी।
बहुत ही आसान सी बात है।
जी, बिल्कुल।
अहले वफा यानी वफा करने वालों के नाम, अहल माने ख़ानदान के होते हैं, वफा करने वालों के नाम लिखे जा रहे हैं। कौन लिख रहा है? मजरूह लिख रहे हैं, वो वो लिख रहे हैं अहले वफा के नाम।
जी।
मजरूह नाम है, तखल्लुस उन्होंने लिया है, इस्तेमाल किया है, लिख रहे हैं वो अहले वफा के का नाम। हम भी खड़े हुए हैं गुनहगार की तरह, हम भी उम्मीद लगाए, हम भी उस तरह से खड़े हुए हैं, लेकिन उम्मीद हमें इसलिए ज़्यादा नहीं है क्योंकि हमारी हैसियत गुनहगार की सी है।
जी।
इसके पीछे वाकया भी है, वो ये कहते हैं कि उन्नीस सौ बासठ के आसपास जब वो चीन के साथ जंग हो रही थी और इस वो ये मार्क्सी नज़रिए के हामी थे, तो उस नज़रिए के जो हामी थे उनके ऊपर काफ़ी तंज किए जा रहे थे, काफ़ी कुछ सवालों के जवाब उन्हें देने पड़ रहे थे।
जी। जी।
तो उस वक्त जो कैफियत हुआ करती थी उस कैफियत का इजहार उन्होंने किया है कि हम अहले वफा तो हैं और हमारे नाम जो जो वो लिखे जा रहे हैं अहले वफा के नाम, हमें इस तरह से खड़ा कर दिया गया जिस तरह से हम गुनहगार हैं।
बहुत-बहुत जी, बिल्कुल और बहुत कुछ आपसे बिल्कुल, बिल्कुल, बहुत मज़ा आने वाला है और बहुत कुछ आपसे हम और भी जानते समझते, लेकिन वक़्त इजाज़त नहीं दे रहा है कि हम आगे बढ़ें, लेकिन हमने आज बात की और बहुत-बहुत शुक्रिया सर, पहले तो मैं आपका करना चाहूँगी हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी और इतनी खूबसूरती से ह ये सब कुछ हमें समझाने के लिए इस ग़ज़ल को।
और बहुत सारी चीज़ें हैं जिस पर आप पढ़ेंगे मज़ा आएगा। जी।
और साथ ही साथ हमने आज बात की ग़ज़ल की और मजरूह सुल्तानपुरी साहब जी के बारे में और उनका जो लिखा जो गीत है उसको भी बहुत पसंद किया गया था कि दुनिया करे सवाल तो हम क्या जवाब दें, लेकिन जवाब तो उन्होंने बखूबी दिए, बहुत सुंदर तरीके से दिए हैं और उन्होंने ज़िंदगी के हर पहलू को छूने की कोशिश की है अपनी नज़्म, अपने नग़मे और ग़ज़ल के माध्यम से। तो अब जैसे कि आप उनसे परिचित हो चुके हैं, तो उनके बारे में जानकर आपको और भी पढ़ने में आनंद आएगा, रुचि आएगी। बस आप हमारे साथ जुड़े रहिए और अभी मैं नुपुर कुलश्रेष्ठ आपसे लेती हूँ इजाज़त आज के इस सत्र में। नमस्कार।